Welcome all of you. आज हम पढ़ने जा रहे हैं class six NCERT book A Pact with the Sun, third chapter the Shepherd's Treasure, चरवाहे का खजाना। स्टूडेंट्स, यह एक ईरानियन फोक टेल है, ईरानियन दंत कथा है, एक चरवाहे के बारे में है। चरवाहे के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जो अपनी भेड़ बकरियाँ आदि चराते हैं वही शेफर्ड्स हैं। ठीक है, तो इसमें एक लड़का है जो कि बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान है, लेकिन पढ़ा लिखा बिल्कुल भी नहीं है। फिर भी उसके चर्चे दूर दूर तक हैं, क्योंकि वह बहुत ही ज़्यादा वाइज है। एक बार तो एक राजा भी उससे मिलने आते हैं। आगे स्टोरी में क्या-क्या है, आइए पढ़ते हैं। In a village in Iran there once lived a shepherd. एक बार की बात है कि ईरान में एक गांव में एक चरवाहा रहा करता था। He was very poor. वह बहुत गरीब था। He did not have even a small cottage of his own. यहाँ तक कि उसकी अपनी छोटी सी झोंपड़ी भी नहीं थी। He had never been to school or learned to write and read. उसने पढ़ना भी और लिखना भी नहीं सीखा था, क्योंकि वह विद्यालय नहीं गया था। For there were very few schools in those days, क्योंकि उन दिनों बहुत ही कम स्कूल विद्यालय हुआ करते थे। अब आजकल आप देखते होंगे हमारे आसपास बहुत सारे विद्यालय, खासकर प्राइमरी स्कूल्स देखने को मिल जाते हैं। तो उस समय इस तरह के विद्यालय बिल्कुल नहीं होते थे, यानी कि दूर-दूर हुआ करते थे। तो ईरान की ही बात नहीं है, इंडिया की बात भी ऐसी ही है।
आगे पढ़ते हैं। Though poor and uneducated, the shepherd was very wise. यद्यपि गरीब और अशिक्षित था, परंतु यह चरवाहा बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान था। He understood people's sorrows and troubles and helped them face their problems with courage and common sense. वह लोगों के दुखों और कष्टों को समझता था और साहस और बुद्धि के साथ उनकी समस्याओं को सुलझाने में, उनका सामना करने में उनकी सहायता करता था। Many people came to him for advice. कई लोग उससे सलाह लेने के लिए आते थे, शिक्षा लेने के लिए आते थे। Soon he became famous for his wisdom and friendly nature. जल्दी ही वह अपनी बुद्धि और मित्रता भरे स्वभाव के लिए प्रसिद्ध हो गया। The king of that country heard about him. उस देश के राजा ने उसके बारे में सुना and thought of meeting him और उससे मिलने के बारे में सोचा। अब इतना सही है वो चरवाहा कि राजा भी उसके पास जाना चाहता है। Disguised as a shepherd and riding on a mule. तो चरवाहे की भांति भेष बनाकर और अपने म्यूल खच्चर पर सवार होकर one day the king came to the cave. एक दिन राजा उस गुफा के पास आया where the wise shepherd lived, जहाँ की बुद्धिमान चरवाहा रहा करता था। As soon as the shepherd saw the traveller, जैसे ही चरवाहे ने आगंतुक यात्री को देखा, कमिंग टुवर्ड्स the cave, गुफा की ओर आते हुए, he rose to welcome him, उसका स्वागत करने के लिए वह उठ गया। He took the tired traveller inside the cave. थके हुए यात्री को वह गुफा के अंदर ले गया। Gave him water to drink, पीने के लिए उसे पानी दिया, and a share of his own meagre meal, और अपना जो थोड़ा सा भोजन था उसके साथ बांटा। अब उसके पास थोड़ा सा भोजन है तब भी वह उसके साथ शेयर कर रहा है। The king rested for the night in the cave. रात को राजा ने उस गुफा में आराम किया। And was greatly impressed by the shepherd's hospitality, और वह चरवाहे की हॉस्पिटैलिटी यानी आदर सत्कार से बहुत ज़्यादा प्रभावित था। एंड वाइज कन्वर्सेशन, और बुद्धिमत्ता से भरी बातचीत जो उसने की उससे भी वो बहुत ही ज़्यादा क्या हुआ, प्रभावित हुआ। Though still tired, the king decided to depart the next morning. यद्यपि अभी भी थका हुआ था, लेकिन राजा ने निर्णय लिया कि वो अगली सुबह चला जाएगा। He said, Many thanks for your kindness to a poor traveler. एक गरीब यात्री के लिए दयालुता दिखाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I have a long way to go. मुझे बहुत दूर जाना है। Permit me to leave. मुझे जाने की आज्ञा दो। Looking straight into the eyes of his guest, अपने गेस्ट मेहमान की आँखों में सीधा देखते हुए, the shepherd replied, चरवाहे ने उत्तर दिया, थैंक यू योर मैजेस्टी, मेरे महाराज धन्यवाद, for paying me the compliment of a visit. तो भ्रमण का बिल्कुल कॉम्प्लीमेंट देने के लिए या मेरी प्रशंसा करने के लिए या मेरे पास आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब उसने क्या बोल दिया? मैजेस्टी, महाराज। अब चरवाहे को कैसे पता लग गया? क्योंकि वो क्या है? वाइज है। आगे पढ़ते हैं। The king was astonished as well as pleased. राजा बिल्कुल हैरान था और बहुत ज़्यादा प्रसन्न था। Is indeed very wise, वास्तव में वह बहुत बुद्धिमान है। He thought to himself, उसने अपने आप में सोचा, I need people like him to work for me. मुझे इस तरह के लोगों की आवश्यकता है जो मेरे लिए काम करें। And the king appointed his humble shepherd the governor of a small district. और राजा ने उस विनम्र चरवाहे को छोटे से जिले का गवर्नर नियुक्त कर दिया।
ऑल अब देखो चरवाहे की बुद्धि का कमाल, पढ़ा लिखा नहीं है लेकिन विनम्र है, वाइज है। और राजा ने यही देखा और उसको छोटे जिले का गवर्नर बना दिया। अब आगे क्या होता है? Although he rose to power and dignity, यद्यपि उसकी शक्ति और सम्मान में वृद्धि हुई, the shepherd remained as humble as ever, लेकिन शेफर्ड बिल्कुल वैसा ही विनम्र बना रहा जैसा पहले था। People loved and honoured him for his wisdom, sympathy and goodness. लोग उससे प्यार करते, उसका सम्मान करते। क्यों करते? उसकी विजडम, बुद्धिमानी के लिए, सहानुभूति के लिए और अच्छाई के लिए। He was kind, वह दयालु था, and just to one and all, जैसा एक के लिए था वैसा ही सभी के लिए था। His fame as a fair and wise governor soon spread throughout the country. पूरे देश में उसके जो फेयर डिसीजन होते थे, वो जैसे बुद्धिमानी दिखाता था, जल्द ही वो पूरे देश में फेमस हो गया, यानी कि उसकी प्रसिद्धि पूरे देश में फैल गई। Now the governors of other provinces grew terribly jealous of him and began to talk to the king against him. अब क्या है, जो दूसरे प्रांतों के गवर्नर्स थे तो वो बहुत बुरी तरह से उसके ईर्ष्यालु बन गए, ईर्ष्या करने लग पड़े और उसके विरुद्ध राजा से बात करना उन्होंने शुरू कर दिया। They said, उन्होंने कहा, is very dishonest, वह बहुत बेईमान है, and keeps for himself part of the money that he collects as tax from the people. जो लोगों से वह कर इकट्ठा करता है उसका हिस्सा वह अपने पास रखता है, यानी कि उसके पास पैसा है भाई कि, अ, लोगों से जो टैक्स इकट्ठा करता है, टैक्स से बचा हुआ कुछ पैसा अपने पास रख लेता है राजा के पास। ये बात दो जेलस गवर्नर्स हैं उन्होंने बताई। उन्होंने ऐसा क्यों कहा? Because they are very much jealous of him.
Why did he always carry with him? They added an iron chest. वह हमेशा अपने साथ क्यों उठाए रखता है? उन्होंने आगे जोड़ा एन आयरन चेस्ट, एक लोहे का संदूक। Perhaps he carried in it the treasure that he had secretly collected. हो सकता है शायद उसमें उसने वो खजाना रखा हो बिल्कुल जो कि उसने चुपचाप इकट्ठा किया था। After all they said mockingly, उन्होंने बिल्कुल मजाक उड़ाते हुए कहा, he was an ordinary shepherd, वह केवल एक साधारण चरवाहा था, and could behave no better, और वो ज़्यादा अच्छा विवाह जो बिहेव है बिल्कुल भी नहीं कर सकता था। अब उस आयरन चेस्ट में क्या है जो ईर्ष्यालु गवर्नर्स हैं, क्या उनकी बात सच है जो वो राजा से कह रहे हैं? आगे देखते हैं। At first the king did not pay attention to these reports. पहले तो राजा ने इन सूचनाओं पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। But how long could he ignore these governors, परंतु कब तक वो राजा है इन रिपोर्ट्स की उपेक्षा कर सकता था, इग्नोर कर सकता था। एंड their endless story, जो उनकी कभी ना ख़त्म होने वाली कहानियाँ थी अबाउट the shepherd, shepherd के बारे में। वन थिंग वॉज सर्टेन, एक चीज़ निश्चित थी, the king discovered, राजा ने भी खोजी, the new governor did carry an iron chest with him all the time. नया गवर्नर अपने पास हमेशा ही एक लोहे का संदूक रखा करता था। अब क्या बात है, ए लो, अब राजा ने भी वो लोहे का संदूक जो है देख लिया। सो वन डे, इसलिए एक दिन, the new governor was summoned to the palace, नए गवर्नर को महल में बुलाया गया। पैलेस महल, जो राजा का महल होता है। He came riding on his camel, वह अपने ऊंट पर सवार होकर आया। एंड टू एवरीवन्स डिलाइट, हर एक के लिए प्रसन्नता, the famous iron chest was there fastened securely behind him on the camel's back. जो प्रसिद्ध आयरन चेस्ट यानी कि जो लोहे का संदूक था वो भी सुरक्षित तरीके से घोड़े की पीठ पर पीछे बांधा हुआ था। अब देखो जी, जो न्यू गवर्नर है वो आ गया है। अब उस आयरन चेस्ट में क्या है, अब देखना भेद खुल जाएगा। Now the king was angry. अब राजा नाराज था। ही थंडर्ड, वह धाड़ा, मतलब उसने क्रोध जताया। Why do you always carry that iron chest with you? तुम हमेशा इस लोहे के संदूक को अपने साथ क्यों रखते हो? What does it contain? इसमें क्या है? Governor smiled. The governor smiled. तो गवर्नर मुस्कुराया। He asked his servant to bring in the chest. तो उसके पास एक नौकर भी था, तो उसने अपने नौकर को कहा कि भाई उस संदूक को लाया जाए। How eagerly the people standing around waited, कि किस तरह से लोग वहाँ उत्सुक थे, चारों ओर खड़े हुए थे। For the shepherd to be found out, कि उस शेफर्ड के लोहे के संदूक में क्या निकलेगा। But how great was their astonishment, परंतु जो उनकी हैरानी थी वो कितनी ज़्यादा थी। क्यों, क्या हो गया ऐसा? And even of the king himself, यहाँ तक कि हैरानी किसको हुई? राजा को भी हुई। When the chest was opened, जब उस संदूक को खोला गया, no gold or silver or jewels but an old blanket was all that came out. ना उसमें सोना था, ना चांदी, ना जवाहरात, ना आभूषण, परंतु एक पुराना सा कंबल जो कि बाहर निकला। लो जी, सभी बात कर रहे थे कि कुछ धन उसमें छुपा के रखा हुआ था, लेकिन उसमें एक पुराना सा कंबल निकलता है। अब उस कंबल की क्या कहानी है? होल्डिंग it up, उसे ऊपर पकड़ते हुए, प्राउडली, गर्व के साथ, the shepherd said, चरवाहे ने कहा, दिस माय डियर मास्टर, प्रिय मालिक, मेरे प्रिय मालिक, इज माय ओनली ट्रेजर, यही मेरा इकलौता खजाना है। I always carry it with me, मैं इसे हमेशा अपने साथ रखता हूँ। लो, कितने एम्बेस्ड हुए होंगे वो।
But why do you carry such an ordinary blanket with you? परंतु तुम क्यों इस साधारण से ब्लैंकेट कंबल को अपने साथ हमेशा ही उठाए रखते हो? Surely you are the governor of a district. निश्चित ही तुम एक जिले के गवर्नर हो। The king asked, राजा ने पूछा। To which the shepherd replied, इसके ऊपर राजा ने, शेफर्ड ने, शेफर्ड ने जवाब दिया विद क्वाइट डिग्निटी, बड़े ही सम्मान के साथ, this blanket is my oldest friend, कि राजा जी यह ब्लैंकेट, यह कंबल मेरा सबसे पुराना मित्र है। It will still protect me if at any time, किसी भी समय अभी भी यह मुझे सहायता देता है, मेरी रक्षा करता है, ठंड से मुझे बचाता है। Your majesty should wish to take away my new clothes, मेरे महाराज मेरी क्या इच्छा है कि मेरे नए कपड़ों को भी ले जाया जाए। तो राजा को उसने ये बात कह दी कि राजा की ऐसी इच्छा है। How pleased the king was, कि राजा को इस पर कितनी प्रसन्नता हुई, कितना वो प्रसन्न हुआ। And how embarrassed the jealous governors became to hear the wise man's reply, कि अब जितने भी ईर्ष्या करने वाले गवर्नर्स थे, जब बुद्धिमान आदमी का उन्होंने उत्तर सुना तो वो बहुत ही ज़्यादा एम्बेस्ड हुए, लज्जित हुए। Now they knew that the shepherd was indeed the humblest and the wisest man in the land, कि उस पृथ्वी पर उस समय, उसमें पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा विनम्र और बुद्धिमान आदमी केवल और केवल शेफर्ड था। अब वो जान गए। The king made him the governor of a much bigger district that very day. उस दिन से राजा ने उस चरवाहे को और बड़े जिले का गवर्नर बना दिया। तो ऐसा होता है, अगर हम अपने काम के प्रति ईमानदार बने रहेंगे तो कभी ना कभी ईमानदारी हमारी काम आ जाती है। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। Thank you so much.